प्रोग्राम के पहले से मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सियासतदान, खुद भी इलेक्शन लड़ा, मुकाबला दिले नातवां ने खूब किया <laughs> लेकिन उसके बाद जब उन्होंने इलेक्शन कंसीड किया तो ग्रेसफुली उन्होंने जिस तरह से होना चाहिए माना कि तहरीक इंसाफ के लोगों ने उनसे बेहतर कैंपेन चलाई, हालांकि सीटें उनके हाथ भी नहीं आई, लेकिन चलें। Mohammad Zubair साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक गवर्नर सिंध, इनका शुमार उन लोगों में से है PMLN के जो कहते थे अपने बयानिए को ना छोड़े वरना आज का ये दिन देखना पड़ सकता है, लेकिन ऐसी आवाजों को साइडलाइन कर दिया जाता है, उनको जमात के अंदर उनकी बात नहीं सुनी जाती और फिर उसका नतीजा आज उनकी जमात खुद भी भुगत रही है। अगर आपकी इजाजत से जुबैर साहब से आगाज करें। जुबैर साहब, जो इलेक्शन रिजल्ट्स आए, are you surprised?
No, I am not surprised.
Why?
मैंने पहले दिन ट्वीट भी किया था कि I am not surprised because जो रियलिटी ऑन the ground थी वो नजर आ रही थी कि PMLN अपना बयानिया वहां तक पहुंचाने के लिए बहुत बुरे तरीके से नाकाम हुई है, डिस्पाइट the fact के जो हालात थे, जो मुयस्सर थे और जो सबसे बड़े ओपोनेंट PTI था, उनके लिए तो बहुत ही मुश्किल था कैंपेन करना। कोई नेशनल लेवल लीडर उनके पास नहीं था, उनके पास कोई कैंपेन स्ट्रेटजी ग्रुप नहीं था, कोई लीडर पूरे Pakistan में जाके जलसे नहीं कर रहा था, बल्कि जलसा ही नहीं हुआ। मेरा ख्याल है Pakistan की क्या दुनिया की तारीख में ये यूनिक होगा कि एक पार्टी PMLN के पास सब कुछ फैसिलिटीज थी, सपोर्ट थी, सब कुछ था और दूसरी पार्टी के पास कुछ भी नहीं था। और एक फियर फैक्टर था जो हमें पता है पोस्ट मे 9 एक फियर फैक्टर था जिसमें वो उनके लिए 25 बंदा भी बाहर निकलना मुश्किल था। और जो इलेक्शन की स्ट्रेटजी हम सुनते आ रहे थे कि वोटर्स को बाहर भी निकालना पड़ता है, वो तमाम ऑड्स को उन्होंने बीट किया। और उसमें मेरा ख्याल है सबसे ज़्यादा उनको तो क्रेडिट देना पड़ेगा, PTI को बहुत ज़्यादा क्रेडिट देना पड़ेगा, बट PMLN की अपनी नाकामी भी है, बहुत ज़बरदस्त तरीके से नाकामी है। और उसकी मारिया, एक तो आपने जो जिक्र किया PDM की हुकूमत थी, PMLN lead हुकूमत थी, वो इतना बड़ा फेलियर था ना कि आपने किसी की ज़बान से भी, चाहे वो मियाँ Nawaz Sharif हों, शहबाज शरीफ हों या कोई और लीडर हो, सुना ही नहीं पूरी कैंपेन में उस 16 महीने का जिक्र करके। वो छुप रहे थे 16 महीने का जिक्र करते हुए, which was an acceptance of the fact कि अभी मोस्ट रिसेंट हिस्ट्री जब उनको गवर्न करने का मौका मिला तो वो कितने बुरे तरीके से फेल हुए, उसकी वजूहात जो भी हो सकती हैं, but no one was saying कि जी अब वो जो एक पेश किया गया कि रियासत को बचाने के लिए, रियासत को तो हर हुकूमत पूरी दुनिया में हर पार्टी का फर्ज होता है कि वो हुकूमत में जब आए तो रियासत को बचाए। तो ये कोई पहला मौका नहीं था कि आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होता कि या रियासत बचा लें या कुछ और कर लें। रियासत को तो बचाना ही बचाना होता है, चाहे जो जैसे भी हालात हैं, साथ में अवाम जो 25 करोड़ अवाम है उनके लिए भी कुछ करना पड़ता है। दूसरी बात ये, again messaging was so poor कि हम उनको रीच आउट ही नहीं कर सके, जो कि not on just the new voters but वो जो यूथ है 30 साल का भी जो लड़का या लड़की है या 25 साल के जो पिछली दफा भी शायद उन्होंने वोट डाला था, तो हम रीच आउट ही नहीं कर रहे हैं।
जी।
What was it? हम कह क्या रहे थे? हम ये कर रहे थे कि जी वो इद्दत में जो उनको कन्विक्शन हुई उस दिन हम 4 प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि इमरान खान कितना खराब है और इद्दत के दौरान उन्होंने शादी कर ली थी। हम ये नहीं बता रहे कि हम जो वोट आप क्यों हमें क्यों देने के लिए आए, हम क्या करेंगे आपके लिए, क्योंकि हम बताने के लिए हमारे लिए सबसे मुश्किल चीज थी वो 16 महीने की जो हमारा वो था, और फिर वोट को इज्जत दो, एक इतना स्ट्रांग, मैं कहता हूं कि रोटी कपड़ा मकान जो पीपल्स पार्टी का एक बयानिया था सन 70 में, उसके बाद अगर कोई स्ट्रांग बयानिया बना था वो वोट को इज्जत दो था।
ठीक बात है।
वो बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव था, उसका एक बहुत मतलब था कि what does that mean, focus आम पाकिस्तानी पर था उसका। उसको आपने जेन्युइनली पीछे लेके चले गए, जिक्र करना छोड़ दिया, which was an admission कि now we are not dependent on the vote. अब हम उन कुव्वतों पर डिपेंड कर रहे हैं जो हमें कहीं ना कहीं तरीके से हमें इख्तिदार में लेके।
ठीक बात है जुबैर साहब।